तो हम ट्राई कर सकते हैं, हमारे अंदर ट्राई करने की क्षमता है, लेकिन डिसीजन तो ऊपर वाला ही लेगा। <laughs> बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। 420 ओबीसी के लिए minimum GATE score cut off था और मैक्सिमम था 510, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो, सीएससी डिपार्टमेंट पे प्लेसमेंट जो है वो डिपार्टमेंट वाइज होते हैं कॉलेज में, और फर्क नहीं पड़ता कि आप सीएससी ब्रांच से बिलोंग करते हो या फिर सीएसआईएस से बिलोंग करते हो, प्लेसमेंट सेम है। तो अगर किसी कोई ओबीसी का स्टूडेंट है और उसका मान लीजिए कि 420 या 410 या फिर 430 ऐसे करके उसके गेट स्कोर हैं और वो चाहता है कि वो एमएनआईटी में जाए लेकिन उसको सीएससी ब्रांच में जाना है, तो वो सीएसआईएस में भी आ सकता है, क्योंकि सीएसआईएस का क्या होता है कि कट, कट ऑफ थोड़ा सा सीएससी ब्रांच के अकॉर्डिंग थोड़ा सा क्या होता है कम होता है। तो बिल्कुल वो सीएसआईएस में आ सकते हैं और प्लेसमेंट सेम टू सेम वैसा ही ले सकते हैं, क्योंकि जो कंपनी आती है वो दोनों ब्रांच को सेम ही अपॉर्चुनिटी देती है। हाय, कैसे हैं आप सब? तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि MNIT JAIPUR के लिए ओबीसी कैटेगरी के लिए फॉर ऑल the branches क्या minimum GATE score cut off था CCMT counselling के लिए, ठीक है। डिपार्टमेंट वाइज मैं बताने वाली हूँ यहाँ पे, और यहाँ पे MNIT JAIPUR में 9 तरीके के डिपार्टमेंट्स हैं और डिपार्टमेंट्स के अंदर बहुत सारी ब्रांचेस हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो है डिपार्टमेंट ऑफ सीएससी और कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में दो तरीके के ब्रांचेस हैं, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग और computer science engineering and information security. तो सीएससी के लिए जो मिनिमम गेट स्कोर था ओबीसी कैटेगरी के लिए वो था 453, मिनिमम 453 मतलब 450। तो अगर आपका गेट स्कोर जो है वो 450 के अंडर आता है, क्योंकि ओबीसी का जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा क्वेरी पूछी है कि किसी का 450 है, किसी का 448 है, किसी का 446 है। तो इस तरीके से जिनके स्टूडेंट के भी ओबीसी से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके ऐसे, अ, गेट स्कोर हैं, तो बिल्कुल वो एमएनआईटी में एडमिशन के लिए अपेयर हो सकते हैं, इवन उसको मिल भी सकता है उनको, ठीक है। तो हम ट्राई कर सकते हैं, हमारे अंदर, अ, ट्राई करने की क्षमता है, लेकिन डिसीजन तो ऊपर वाला ही लेगा। <laughs> तो चलिए स्टार्ट करते हैं, कंटिन्यू करते हैं इस चीज़ को, ठीक है। तो मिनिमम जो गेट स्कोर ओबीसी के लिए था वो 453 और मैक्सिमम जो था 562, ये सीएससी ब्रांच के लिए बता रही हूँ। अब सीएसआईएस में आते हैं, सीएसआईएस में 420, या जी बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, 420 ओबीसी के लिए minimum GATE score cut off था और मैक्सिमम था 510, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखो, सीएससी डिपार्टमेंट पे प्लेसमेंट जो है वो डिपार्टमेंट वाइज होते हैं कॉलेज में, और फर्क नहीं पड़ता कि आप सीएससी ब्रांच से बिलोंग करते हो या फिर सीएसआईएस से बिलोंग करते हो, प्लेसमेंट सेम है। तो अगर किसी कोई ओबीसी का स्टूडेंट है और उसका मान लीजिए कि 420 या 410 या फिर 430 ऐसे करके उसके गेट स्कोर हैं और वो चाहता है कि वो एमएनआईटी में जाए लेकिन उसको सीएससी ब्रांच में जाना है, तो वो सीएसआईएस में भी आ सकता है, क्योंकि सीएसआईएस का क्या होता है कि कट, कट ऑफ थोड़ा सा सीएससी ब्रांच के अकॉर्डिंग थोड़ा सा क्या होता है कम होता है। तो बिल्कुल वो सीएसआईएस में आ सकते हैं और प्लेसमेंट सेम टू सेम वैसा ही ले सकते हैं, क्योंकि जो कंपनी आती है वो दोनों ब्रांच को सेम ही अपॉर्चुनिटी देती है, ठीक है। तो ये चीजें हैं, तो आप क्या कर सकते हो, MNIT JAIPUR में एंटर कर सकते हो डिपार्टमेंट में और प्लेसमेंट ले सकते हैं मिनिमम गेट स्कोर से भी।
अब चलते हैं यहाँ पे दूसरे डिपार्टमेंट की बात करते हैं, वो है कंप्यूटर नहीं है, वो है department of electronics and communication engineering. और उसमें चार तरीके के ब्रांचेस हैं। एम्बेडेड सिस्टम, उसमें है ओबीसी के लिए 326 से लेके 459 मैक्सिमम गेट स्कोर था। दूसरा जो है वो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, इसमें भी 326 से लेके 409 गेट स्कोर था ओबीसी के लिए। और वीएलएसआई डिजाइन के लिए 364 से लेके 526 तक के स्टूडेंट्स ने गए थे वहाँ पे। अब इसके बाद फोर्थ जो है वायरलेस एंड ऑप्टिम ऑप्टिकल कम्युनिकेशन के लिए 326 से लेकर के 376 मिनिमम गेट स्कोर 326 और मैक्सिमम था 376, ठीक है। तो अब इसके बाद थर्ड नंबर पे बात करते हैं डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, इसमें है फर्स्ट वन पे power electronics and drive branch, जिसमें क्या है कि ओबीसी के लिए जो है 328 मिनिमम गेट स्कोर था, पिछले साल का बता रही हूँ 2023 का। अब 384 जो था वो मैक्सिमम था। दूसरे नंबर पर चलते हैं power system and management branch में, और उसमें मुझे ओबीसी के लिए कोई कट ऑफ दिखा नहीं तो मैंने लिखा नहीं। <laughs> अब बात करते हैं थर्ड नंबर पे पावर सिस्टम। पावर सिस्टम में जो है वो ओबीसी के लिए मिनिमम जो गेट स्कोर था 2023 में वो था दो ती, सॉरी तीन सौ बाईस, ठीक है, 322 से लेकर के 332 तक। अब इसके बाद फोर्थ नंबर पे डिपार्टमेंट ऑफ मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बात करते हैं, तो उसमें चार तरीके के ब्रांचेस हैं। पहला जो है वो डिजाइन इंजीनियरिंग, जो काफ़ी फेमस है, काफ़ी प्लेसमेंट होता है डिजाइन इंजीनियरिंग, और डिजाइन इंजीनियरिंग से रिलेटेड ही मेरा एक, आ, आ, एक प्लेसमेंट का जो फीडबैक का जो इंटरव्यू एक तरीके से फीडबैक का जो मैंने वीडियो यहाँ पे अपलोड कर रखा है उसको भी आप देख सकते हैं, ओमकार नाम, ठीक है। तो ओमकार वो स्टूडेंट है जिन्होंने जिनको डिज़ाइन चाहिए था, जो बहुत बेस्ट मान, मानते हैं मैकेनिकल में डिज़ाइन को। तो यहाँ पे डिज़ाइन की बात कर ले तो ओबीसी के लिए देखिए, ओबीसी के लिए डिज़ाइन जो इंजीनियरिंग है उसका मिनिमम कट ऑफ 319, आप समझ सकते हो 319, जिसके जिस स्टूडेंट के भी कट ऑफ अगर पासिंग मार्क्स भी हैं, ठीक है, ओबीसी में पासिंग मार्क्स भी हैं, लाइक जनरल का जो कट ऑफ है उसके थोड़ा सा पासिंग मार्क्स में भी है, तो फिर उनको admission मिल सकता है, ठीक है। और मैक्सिमम था वो 402। अब दूसरे बात, दूसरे नंबर पे ब्रांच की बात करते हैं इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग, इसमें 342, 342 मिनिमम और 329 is maximum. Third number पे प्रोडक्शन इंजीनियरिंग, इसमें 333, 330 मिनिमम गेट स्कोर था ओबीसी के लिए, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए बता रही हूँ यहाँ पे, ठीक है, 330 और मैक्सिमम था 366। अब थर्मल इंजीनियरिंग बात करते हैं यहाँ पे 325 मिनिमम और 372 मैक्सिमम। तो चलिए यहाँ पे चार डिपार्टमेंट्स के बारे में बात हो चुकी है, आप फिफ्थ नंबर पे चलते हैं, वो है डिपार्टमेंट ऑफ सिविल इंजीनियरिंग, और इसमें पांच तरीके के ब्रांचेस हैं सिविल इंजीनियरिंग में। पहला जो ब्रांच है वो है सिविल इंजीनियरिंग, और सिविल इंजीनियरिंग का मुझे डेटा नहीं मिला तो मैंने नहीं लिखा। आप सेकंड नंबर पे एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग, और इसमें 323 से लेकर के 423 तक हमारा गेट कट ऑफ गया था for the OBC non creamy layer के लिए। आप थर्ड नंबर पे ब्रांच बात करते हैं तो ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियर, और इसमें 347 मिनिमम गेट स्कोर था एंड 400 मैक्सिमम। फोर्थ नंबर पे स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग, इसमें 385 मिनिमम और 430 is maximum for OBC non creamy layer. Fifth number पे वाटर रिसोर्स एनर्जी, इसमें वाटर रिसोर्स इंजीनियरिंग, इसमें जो था 337 था और मिनिमम और 341 मैक्सिमम। अब बात करते हैं सिक्स नंबर के डिपार्टमेंट की, अब वो है डिपार्टमेंट ऑफ केमिकल इंजीनियरिंग। तो ओबीसी से किसी ने केमिकल इंजीनियरिंग में admission नहीं लिया था एमएनआईटी में उस टाइम पे, तो कट ऑफ नहीं लिखा था। आप सेवन नंबर बात करते हैं department of architecture and planning, इसमें है अर्बन प्लानिंग। अर्बन प्लानिंग जो ब्रांच है उसमें है ओबीसी के लिए कट ऑफ मिनिमम गया था वो है 316, 316 और मैक्सिमम था 433। और उसके बाद बात करती हूँ एट्थ नंबर पे, वो है centre of energy and environment, और इसमें जो ब्रांच है वो है एक ही ब्रांच है, वो है रिन्यूएबल एनर्जी। उसमें क्या है three hundred ten minimum GATE score था ओबीसी के लिए और 343 मैक्सिमम। नाइन्थ नंबर बात करते हैं लास्ट, और वो है national centre of disaster and mitigation and manage. इसमें क्या है अर्थक्वेक एंड इंजीनियरिंग, और अर्थक्वेक इंजीनियरिंग में 323 ओबीसी नॉन क्रीमी के लिए मिनिमम कट ऑफ था, मैक्सिमम भी यही था। तो आप यहाँ पे समझ सकते हैं मोटा मोटा कि डिपार्ट सीएससी डिपार्टमेंट को छोड़ करके जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं उसमें अगर आपका 16, 317, उससे थोड़ा 350 इस टाइप में है ना, तो भी आप किसी भी ब्रांच में admission ले सकते हैं अपने गेट पेपर जो आपने दिया होगा उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। अब बात यहाँ पे सीएससी के लिए अगर मैक्सिमम गेट कट ऑफ जो था वो प्रीवियस ईयर से बहुत सही है, मतलब आने वाले जो सॉरी आने वाले कह रही हूँ जो बीत गए हैं पाँच छः साल उनसे बहुत सही कट ऑफ है, क्योंकि प्रीवियस ईयर जो था कट ऑफ बहुत लो गया था, आप समझ सकते हो। तो शायद इस बार भी लो जाए, आप बिल्कुल भी इस बात की टेंशन मत करो कि कितने स्टूडेंट ने आ, कितनी रैंक इंक्रीज हो गई है कि नहीं या बहुत हो गई है वो, क्योंकि पिछली बार भी सेम यही था, ठीक है अप्रॉक्स, क्योंकि पिछली बार कट ऑफ बहुत हाई किया था बट admission हुए ना, तो इस बार रैंक इंक्रीज हो गई तो क्या ही दिक्कत, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो। और सीएससी अगर मोटा मोटा मैं ओबीसी के लिए देखूं सीएससी का, तो अगर आपका साढ़े चार सौ के अप्रॉक्स, मतलब अगर आपका 420 से लेकर के साढ़े चार सौ के अप्रॉक्स अगर आपका गेट स्कोर है ओबीसी में जिन भी स्टूडेंट के पास, तो वो सोच सकते हैं अपने आप को एक तरीके से समझ सकते हैं कि वो एमएनआईटी जयपुर में हो सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा ओबीसी के लिए। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी और उसमें भी बताऊंगी एससी एसटी कैटेगरी के लिए स्टूडेंट्स के लिए कि क्या कट ऑफ था मिनिमम। तो आप समझ सकते हैं जब ओबीसी के लिए 323, 320, 310 ऐसे है तो एससी एसटी के लिए भी कुछ इस तरीके का ही होगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी कि एमएनआईटी जयपुर जितने भी आ, जो टॉप मिडिल एनआईटीज़ हैं, क्योंकि देखो टॉप जो एनआईटी त्रिची हो गई, वारंगल हो गई और कालीकट हो गई, इनका तो आपको पता ही हाई एनआईटीज़ हैं, तो इसमें प्लेसमेंट तो होना ही होना है। और कितना क्या आ, इसका कट ऑफ था वो हम सब हम बात करेंगे। और लेकिन अभी मैं क्या कर रही हूँ, अभी एमएनआईटी जयपुर के बाद हम मैं एमएनआईटी इलाहाबाद का कट ऑफ बताऊंगी और वैसे ही एकदम सेम प्रोसीजर पे, ठीक है। पहले जनरल, फिर ईडब्ल्यूएस, फिर ओबीसी, फिर आ, जो भी एससी एसटी कैटेगरी है उनके लिए। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं और तब तक अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, सब कुछ एकदम मस्त होगा, ठीक है। तो चलते हैं और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.